पर 10 देखिए, 10 नमर में क्या दिया है, X बटा में 1 प्लस X का पावर 4DX, यहीं न दिया है, मैं यहाँ एक काम करता हूँ, इसे थोड़ा सा sit कर लेता हूँ, X बटा में 1 प्लस X स्क्वाइर का स्क्वाइर कर सकता हूँ, अब उट करते हैं X स्क्वाइर के जगा पर 10 ठीटा, differentiating with respect to ठीटा, तो X स्क्वाइर का क्या हो जागा यहाँ पर, 2X, DX बटा में D ठीटा, बराबर में सेक स्क्वाइर ठीटा, तो यह 2 कॉंसेंट है ले जाते हैं और D ठीटा भी उटन ले जाते हैं, तो X, DX बराबर आ जाएगा, आपका हो जाएगा 1 by 2, सेक स्क्वाइर ठीट ठीटा, D ठीटा, और नीचे हो जाएगा 1 plus X, X स्क्वाइर है, तो यहाँ X स्क्वाइर का जाएगा, पर 10 ठीटा, यानि 10 स्क्वाइर हो जाएगा, 10 स्क्वाइर ठीटा, नहीं नहीं होगा, चलिए, आप अगले स्टेप में देखिए, यहाँ पर हम क्या करते हैं, 1 by 2, सेक स्क्वाइर ठीटा, D ठीटा, और नीचे देखो ना भईया, यहाँ भी सेक स्क्वाइर ठीटा हो जाएगा, कट जाएगा, तो यहाँ 1 by 2 ठीटा प्लस सी का एंसर आगया, अब वापस से यहाँ ठीटा का वैलू रख गया, तो ठीटा का वैलू यहाँ से 10 इंबर्स X इसका एंसर आगया, तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, नेक्स वीडियो में आगे कोस्टन को देखेंगे, प्लीज आप चैनल को सस्क्राइब करें, वीडियो को लाइक सेर करें, और इसे रिलेटेट वीडियो देखने के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में आगा